India के बाहर यूएसए पे collection के मामलों पे कौन सी साउथ फिल्म नंबर 1 पे है, उसके बारे में आज मैं बताने वाली हूँ। दोस्तों यूएसए में साउथ का सबसे कमाई करने वाला फिल्मों के बारे में जानने के लिए शुरू से तक ये वीडियो जरूर देखिएगा, एक लाइक भी करिएगा। तो चलिए इंट्रो के बाद मिलते हैं। 15 लूसीफर। और 2019 में कॉम्प्लीट एक्टर मोहनलाल का एक्शन थ्रिलर फिल्म आई लूसीफर, जिसको डायरेक्ट किया है पृथ्वीराज सुकुमारन ने और इसमें स्टीफन और पॉलिटिशियन के बीच में कॉन्फ्लिक्ट को दिखाई है। और लूसीफर का क्लाइमेक्स फैंस को हर एक बार सोचने को मजबूर करते हैं और इस फिल्म को one of the best political thriller film भी माना जाता है। और बता दोस्तों, लूसीफर का यूएसए collection आई है 7 million US dollar. Number 14 Beast. और ये रिसेंटली थलपति विजय का मोस्ट हाइप वाला फिल्म रहा, जहाँ पर विजय के साथ ग्रेटा नेल्सन का कॉम्बो नजर आई है और इसमें विजय का रहा पावरफुल अवतार, जहाँ पर थलपति विजय का कॉमेडी टाइमिंग, डांस और एक्शन सीक्वेंस को पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला है। और बता दोस्तों, बीस्ट यूएसए से collection किया है लगभग 8 million US dollar. Number 13 I. और इस लिस्ट पर नंबर 13 पर आते हैं चिया विक्रम का ड्रामा थ्रिलर फिल्म आई और इसमें बॉडी बिल्डर की लाइफ से जुड़ा कर पूरी स्टोरी को दिखाई है। इस फिल्म के लिए विक्रम ने काफ़ी हार्डवर्क और एक्सपेरिमेंट किया है। और बता दोस्तों, आई फिल्म ओवरसीज से यानी कि यूएस पर 9 मिलियन US dollar collection किया है। नंबर 12 सरकार। और इस लिस्ट पर थलपति विजय का और एक फिल्म शामिल है और जहाँ पर इसमें थलपति विजय को एक कॉर्पोरेट मॉन्स्टर के रोल में नजर आई है और 2018 में ये रहा पॉलिटिकल एक्शन फिल्म। बता दोस्तों, सरकार फिल्म यूएसए पर collection किया है 10 million US dollar. Number 11 Petta. और ये 2019 में आई थलाइवर रजनीकांत का एक्शन ड्रामा फिल्म, जहाँ पर काली और एक ग्रुप ऑफ ट्रेडेड गैंगस्टर के बीच में कॉन्फ्लिक्ट को दिखाई है और इसे ह्यूज ब्लॉकबस्टर फिल्म पेट्टा को यूएसए पर collection रहा 10.7 million US dollar. Number 10 Saaho. और 2019 में रेबल स्टार prabhas का एक्शन थ्रिलर फिल्म आई साहो और जहाँ पर prabhas को काफ़ी हाई ऑक्टेन एक्शन सीन पर नजर आई है। और बता दोस्तों, साहो का Overseas collection की बात करो तो यूएस पर Saaho film 11 million US dollar collection किया है। नंबर 9 मार्शल। और दोनों फिल्मों के बाद इस लिस्ट पर थलपति विजय का थर्ड फिल्म भी शामिल है और जो रहा एक्शन थ्रिलर फिल्म और इसमें विजय को इंडियन डॉक्टर के रोल में नजर आई है और इस all time blockbuster film Marshal का 11.90 US dollar collection आई है। नंबर 8 बिगिल। और 2019 में यह और एक बार थलपति विजय का स्पोर्ट्स एक्शन फिल्म है, जहाँ पर विजय को वोमेन्स फुटबॉल टीम कोच के रोल में नजर आई है और ये विजय का कैरियर में मोस्ट हाइप वाला फिल्म रहा। और बता दोस्तों, बिगिल का Overseas collection की बात करूँ तो जहाँ पर यूएस से 13 मिलियन US dollar collection दिया है बिगिल फिल्म।
Number 7 Baahubali. और 2015 में साउथ का गेम चेंजर फिल्म आई बाहुबली, जो रहा एपिक एक्शन फिल्म जहाँ पर रविस्टर prabhas, राणा दग्गुबाती, अनुष्का, तमन्ना को लीड रोल में नजर आई है। और बाहुबली फिल्म अपने ओवरसीज यानी कि यूएस पर 14 मिलियन US dollar collection किया है। नंबर 6 Enthiran. और इस लिस्ट पर थलाइवर रजनीकांत का 2010 का साइंस फिक्शन एक्शन फिल्म भी शामिल है, जिसको डायरेक्ट किया है तमिल का नंबर 1 डायरेक्टर एस शंकर ने। और बता दोस्तों, इसमें साइंटिस्ट डॉक्टर वसी और एक रोबोट चिट्टी के बीच में कॉन्फ्लिक्ट को दिखाई है। और Enthiran फिल्म ओवरसीज पर यानी कि यूएस पर 14.80 मिलियन US dollar collection दिया है। नंबर 5 कबाली। और ये फिल्म भी थलाइवर रजनीकांत का है, जो 2016 में एक्शन क्राइम फिल्म और जो फिल्म नॉन फेस्टिवल पर रिलीज हुआ था और उस टाइम पे कबाली एक हाईएस्ट ओपनिंग वाला फिल्म था। और तो दोस्तों, कबाली 25 साल के बाद जेल से बाहर निकल के कैसे रिवेंज लेते हैं वह इसमें दिखी है। और कबाली यूएस पर 15 मिलियन US dollar collection दिया है। नंबर 4 2.0। और 2018 का थलाइवर रजनीकांत का एक्शन साइंस फिक्शन फिल्म आई 2.0 और जो Enthiran का सेकंड इंस्टॉलमेंट है। और ये फिल्म उस वक्त का मोस्ट हाइप वाला फिल्म रहा, जहां पर थलाइवर के साथ बॉलीवुड का खिलाड़ी आकी को भी नजर आई है। और इसमें रोबोट चिट्टी और पक्षी राजान के बीच में कॉन्फ्लिक्ट को दिखाई है। और जहां पर 2.0 यूएसए पर 20 मिलियन US dollar collection करके दिखाई है। नंबर 3 KGF chapter 2। हाँ दोस्तों, जहां पर रिसेंट रिलीज रॉकिंग स्टार yash का तूफान लाने वाले फिल्म KGF 2 overseas collection के मामला पर नंबर 3 पोजीशन पर आते हैं। और जहां पर रॉकिंग स्टार yash को काफ़ी इंटेंस अवतार में नजर आई है। और बता दोस्तों, KGF film अभी एक फिल्म नहीं बल्कि एक ब्रांड बन चुकी है और जो कन्नड़ से शुरू करके हिंदी पर भी बॉक्स ऑफिस तोड़ कर करी है collection. और बता दोस्तों, KGF 2 का ओवरसीज पर अभी तक की टोटल 14 डेज में 22 मिलियन US dollar का collection दिया है। और अभी भी ये फिल्म थिएटर पर काफ़ी सक्सेसफुली रनिंग है, यानी कि powerful people seriously make the place powerful. Number 2 RRR। और 2022 का राजामौली साहब, मेगा पास्टर रामचरण और यंग टाइगर जूनियर एनटीआर का फिल्म रहा RRR, जहां पर राम का स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस, एनटीआर का इंटेंस अवतार सबका दिल जीत लिया है। और इसे ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर वाला फिल्म RRR अपनी 32 डेज में 28 मिलियन US dollar का collection दिया है। और बता दोस्तों, काफी इंटरेस्टिंगली RRR भी बॉक्स ऑफिस पर अभी भी रनिंग है। नंबर 1 Baahubali 2।
और इस लिस्ट पर नंबर 1 पर आते हैं राजामौली साहब का ही फिल्म और जो 2017 में आई बाहुबली का सेकेंड इंस्टॉलमेंट और इसमें रविस्टर prabhas राणा के साथ एक बड़ा बड़ा टक्कर नजर आई है। और 2017 में क्रेज का हिसाब से और collection का मामला पर नंबर 1 पर रहा Baahubali 2 और जिसका कई सारे रिकॉर्ड अभी भी दूसरा फिल्म में ब्रेक नहीं कर पाए। और बता दोस्तों, Baahubali 2 ओवरसीज पर लगभग 60 मिलियन US dollar collection दिया है और जो एक ह्यूज अमाउंट है। तो ये रहा यूएसए मार्केट पर साउथ का Highest Grossing फिल्मों के बारे में। तो इस लिस्ट पर कौन सी फिल्म आपका फेवरेट है कमेंट पे बताइएगा और ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और सके बॉलीवुड south Indian update पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।